खबर छतरपुर से है। छतरपुर पहुँचे कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त Shailendra Barua ने राम जी की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि यह देश में खुशहाली का सबसे बड़ा पर्व है। हम सबका सपना था कि हम राम राज्य की स्थापना होते देख सकें। इसके अलावा उन्होंने बताया कि वो 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हुई घटना क्रम के प्रत्यक्षदर्शी थे।
पाठ एवं पुस्तक निगम के कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त Shailendra Barua जी हमारे साथ मौजूद हैं और कल 22 तारीख को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। इस उपलक्ष्य में वह क्या संदेश देना चाहते हैं? जी।
हमारा भारतीय जनता पार्टी का, हमारे जो पूर्वज नेतृत्व जिनके कारण आज भारतीय जनता पार्टी यहाँ तक पहुँची है और पूरे देश का स्वप्न रहा कि अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बने। जब मैं अभी ram mandir की बात करता हूँ तो मेरे सामने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का एकदम परिदृश्य सामने आ जाता है। मैं उस दिन वहीं था अयोध्या में जब बाबरी ढांचा को गिराया गया और तब से लगातार भारतीय जनता पार्टी तो कहती ही रही और भारतीय जनता पार्टी जब से बनी, जब से जनसंघ का गठन हुआ, तो हमारा स्वप्न ही था कि हम राम राज्य की स्थापना करें। आज बड़ी प्रसन्नता का विषय है, पूरी दुनिया में, भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में लोग बड़ी प्रसन्नता व्यक्त कर रहे हैं। चारों तरफ कल और दीपावली मनाई जाएगी पूरी दुनिया में और भगवान राम फिर से अपने भव्य मंदिर में, जो लोग जिसकी लड़ाई 500 वर्षों तक लगातार लाखों लोग जिसके शहीद हुए, बलिदान दिया उन्होंने, ऐसा स्वप्न पूरा हो रहा है। पूरे देशवासियों को, पूरी दुनिया के सभी सनातनियों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और प्रभु भगवान राम की कृपा ऐसे ही हमारे देश पर, दुनिया पर बनी रहे, यही विनती है।